नमस्कार जैशी रादेर जैशी किष्णा मित्रों मैं हूँ आचारे सचिन शिरोमणी 17 अक्टूबर 2017 धंत्रे उदशी की हमारे सभी बंदू माताओं बहनों को हारदिक शुपकाम नाए आचारे सचिन शिरोमणी की और से धंत्रे उदशी जैसा की सर्व विदित है जब धन की आवक भड़ने लगे तो धंत्रे उदशी आप किस तरीके से मनाएं क्या उसका विधान रहे किस तरीके से आप परिवार के अंदर पूजा अर्चना करें ये आज हम संपून आपको विस्तिरत रूप से जानकारी देंगे धंत्रो धंत्रोद्रशी का तिवाहर जो है भगमान धन्वंत्री के प्रकट उत्सव के रूप में मनाया जाता है भगमान धन्वंत्री थे आपको बता दें जब वो प्रकट हुए समुदर मंथन के दोरान उनके एक हाथ में अमरित कलश और दुट्य हाथ के अंदर यानि कि दूसरे हाथ के अंदर आयरवेद लेकर वो प्रकट हुए थे भगमान धन्वंत्री की पुजार चना जब की जाती है तो श्रीर के समस्त रोग जितने होते हैं चाहिए वो मानसिक रोगो शारेलिक हो वात्पित काफ किसी भी तरह का रोगो वो पूण रूप से दूर हो जाता है अब आपको बता दे भगवान धन्मंतरी कि जब पुजार चना की जाए तो शुद्ध और सात्विक मन से पुजार चना की जाती है घर के मुख्य द्वार पर और आंगन में हर तरीके सुपोन रूप से दीपक प्रजवलित किये जाते हैं और इसी कारण से भगवान धन्मंतरी के प्रकटे उचसव प्रकटे दिवस के कारण जो है धन्तरोदशी का मनाया जाता है मित्रो इस दिन ऐसा माना जाता है कि जो भी आप सामान गेहने बरतन आदी जो परचेस करते हैं खरीदारी करते हैं इस दिन आपको बतादे मुहृत भी हम आपको बताएंगे और साती साथ आपको बताएंगे कि किस तरीके से उसकी पूजा अरचना की जाए साथी साथ गोधुली वेला के अंदर जो है भगवान यम की आप पूजा आपको अवश्य करनी चाहिए और शुब मुहुर्थ के अंदर ही आपको हो सके तो आप अपनी ग्रहनी को यानि आप अपनी धर्म पतनी को या किसी बुजर्ग इस्तरी को आप जो है कुछ गहना जो दे सकते हैं कुछ बरतन दे सकते हैं कुछ चांदी सोने का आपूशन आप खरीद सकते हैं लेकिन साथी साथ एक चीज का आपको खासतोर से ध्यान रखना है कि आज के दिन आप किसी को पैसा उधार बिलकुल ना दीजिएगा क्योंकि आज के दिन दिया हुआ पैसा बिलकुल आपको उधार वापिस नहीं मिलेगा साथी साथ आपको बता दें आज जो विधान रहने वाला है एक आपको जानकरी मित्रो और दे दें कि आज के दिन जो भी आप समान जो कुछ आप कुछ अनाज खरीदते हैं कुछ धन से आप सोने का समान खरीदते हैं कुछ चांदी के गहने बरतन कुछ भी आप खरीदते हैं तो उस चीज में 13 गुना विरद्दी होती है मित्रो इस चीज का आप खास्तोर से थ्यार रखिएगा साथी साथ आपको बता दें यहाँ पर धन्तर उदर्शी पर पूजा अर्चना का विशेश महुर्ट रहेगा वो साइकल साथ बीस से लेकर और आठ बच के 17 मिनट तक रहने वाला है क्योंकि जो आप पूजा अर्चना करेंगे मालक्षमी की जब पूजा अर्चना करेंगे कुबेर देव की पूजा अर्चना करेंगे तो इस्तर लगन में ही पूजा अर्चना की जाती है तो मानके चलिएगा मित्रो जब भी आप पूजा अर्चना करें मालक्षमी की कुबेर देव की वो इस्थरलगन में ही करें ताकि आपके घर के अंदर आपके व्यापार के अंदर हमेशा कुबेर जी का और मालक्षमी जी का वास हमेशा बना रहे और आप साथी साथ एक इसमें पूजारचना का एक विधान भी जान लीजिए आप एक पूर्ण रूप से एक शुद जो है कुबेर यंतर अपने घर की उत्तर दिशा की तरफ जो है आप इस्थापित करिएगा और हो सके तो लाल वस्तर पर आप उन्हें इस्थापित करें और साथी साथ 108 कमल गट्टे लीजिएगा ओम श्री कुबेर देवाए नमा इस मंतर का जाप करते हुए 108 कमल गट्टे कुबेर यंतर को आप अरपन कर दीजिएगा पूरी रात जो है इस यंतर को कमल गट्टों के साथ अपने पूजा इस्थल पर छोड़ दीजिए तत्पस्चात आपको क्या करना है अपनी पूजा अरचना यदि आप पूर्ण रूप से नहीं कर पा रहे हैं तो हमारे नीचे दिएगे नमबर पे आप जो स्कॉल में आप देख रहे हैं जो चल रहा है उस पर आप हमसे कॉंटेक्ट कर सकते हैं हमसे मिल सकते हैं और साथ ही साथ विशेश तोर पर आपको बता देगी दिपावली की पूजा अर्चना से सम्मंदित आपकी किसी भी तरह की कोई समस्ता है तो डारेक्ट आप मुझसे बात कर सकते हैं तो मित्रो आपको धंतर उदेशी के पावन पर्व की हार्तिक शुपकाम नाय जैसी रादे जैस्री किशना